हेलो दोस्तों वल्कम टो वार चैनल तो बहुत सारे इस्टोरेंट का डाउट है और वह बार-बार कह रहे हैं कि भईया आप ये बता दो बस एक बार मैं पढ़ना चाहता हूं लेकिन मेरा मन नहीं लग रहा है आप बस ये बता दो कि ALP में मैक्सिमम एज लिमिट क्या रहने मेली है देखिए मैं आप लोगों को पहले भी बता चुका हूं एक बार मैं फिर से बता रहा हूं ALP में जो एज लिमिट है पिछली बार 28 साल का पहली बार में नोटिफिकेशन आया था फिर बच्चों ने कुछ हला उला किया टूइट टूइट किये उसके बाद नोटिफ में भी छूट मिली जीडी में भी मिली हर जगह छूट मिली थी तो आप लोगों को भी पांच साल बाद वेकेंसी आ रही है तो निश्चित तोड़ से गवर्मेंट ऑफ इंडिया या मिनिस्ट्री ऑफ रेलवेज आप लोगों को यह छूट देगी ही देगी साल आप लोगों को छूट मिलेगी ही मिलेगी बस आप लोगों को अपनी बात रखनी पड़ेगी जैसे कि इन लोगों ने रखी है और हो सकता है गवर्मेंट पहले से ही नोटिफिकेशन आप लोगों का 38 प्लस 3 31 साल का निकालेगी अन्रिजर्व कैटेगरी में 3 साल OBC को चूट मतलब 34 साल और 5 साल SCST को चूट मतलब 36 साल यह तो कंफर्म है अब कुछ बच्चों की इससे भी जादा है यह जब हो कहरें हमारा क्या होगा तो मैं आप लोगों को बता दूँ आपकी चांसेज 10% ही है बच्चे कहरें कि पिछली बार 30 साल अन्रिजर्व कैटेगरी आप लिया था तो इस बार 33 साल फे ले रगा तो हां वानले सकता है एक उमीद पाल सकते हो एक लेकिन इसकी गेरेंटी नहीं है गेरेंटी जो हो रही है वह इसी चीज़ की होरी है कि आपका 31 साल यह जो है वह आप लोग की एजंवे चूट मिलेगी तीन साल चूट मिलेंग सोचना चाहें वैसे सोचें लेकिन रियालेटी यही है कि 31 साल वालों के तो चांसे पूरे हैं वो लोग करें तैयारी लेकिन यह जो 33 साल वाले हैं इसमें थोड़ा सा डाउट है हाँ एक मुद्दा उठ सकता है कि सर पिछली बार आपने 30 साल वालों को उठाया था 3 साल की एक वीडियो आएगी और यह सिर्फ चूट इसमें नहीं गूरूबडी में भी चूट मिलेगी आप लोग को और ठीक इसी तरीके से जितनी वेकंसी आएगी उसमें यह चूट देखने को मिलेगी इसी तरीके से बात करेंगे कि ITI से आप लोग को चुटकारा मिलेगा या न